समस्या क्या है आज़ी दी की बात अलब समस्या क्या है बहुत बड़ा अत्या चाहता आधिवासियों के साथ तो नुबत्र में जो गॉए बहुत बहुत लोग भाले गए कि मिर्मम भत्या की गई क्यों की गई अपना अधिकार मांग रहे जिस जमीन को वो पुष्टों से जो थे उस जमीन का कबदा किया गया उनों बहुत जब धान दान काया कबदा करने वाने होँआ गया 31 गई जब पाओं वालों ने कुछ कहा उनको रोकने की कोशिश की तो एक दम से उनकी हत्या कजी श्रूप कि यारा नूगों की हद्या कि उन में से शायद तीम महिलाएं भी हैं मैं अभी हस्पिताल से आई वहाँ छे लोग एक सत्रा साल का बच्चा उसको यहां पे गोली लगी है उसकी माँ अब यह पलंपे लेती है उनको भी गोली लगी है कि उनके सर पर इंट बारा गया लाटखी से उनका हाथ तोड़ा गया तो इस प्रदेश की कानून विवस्था कहां है थाजसे से पहले फोन किया गया था कुलिस को तीन दिन पहले गाउवाले गये थे कि ऐसा हो जाया है हाथ से के दौरान पुलाया गया था कोई मदद नहीं हुए और मैं सिर्फ इतना कह रही है कि मैं पीरितों से मिलने जाए मैंने कहा थी अगर एक सौट्राइस है मैं तीन लोगों को लेके जाओंगा इस से जादर नहीं जैस सिर्फ उनसे मिलना है क्योंकि उनको यह असास होना चाहिए कि उनके साथ कोई खड़ा है कि वो अकेले नहीं है इस दर्ग में चाहिए वो कोई भी हो जब मैं मिर्जापूर पहुंची तो मुझे रोका गया कि आप मिर्जापूर नहीं जाए तो मैंने क्यों नहीं जा सकती कुछ गोडर मिर्जापूर में उस समय कोई धारा थी सिर्फ सोन भद्र में 114 ती उसको भी मैं कह रही थी कि मैं उसका उलंधन नहीं करूंगी शांती पूर में जाओंगी तीन लोगों को लेकि तो कौन से बड़ी आपती आती है तो जब उन्होंने का कि कोई आपको जाने ही देंगे ल मेरी अच्छा है कि जब तक मैं उन पीडितों से नहीं मिलूंगी तक करकमें अब चाहें यहां से कहीं होने जाएं यहां सा तो पूर मुइड़ी है यहां से इस अगे हम सबस्ट करना चलका है यह हाथ्षा हुआ है कि आपर राश्न मेडिया करना है नहीं हाथ हो रहा है आपने दिखाया पर बड़ों की जब फत्या होती है तो उसका कोई माइना नहीं हो अरे अरे अब इसलिए आई कि पूरा देश देखे कि इस प्रदेश में क्या हो तो पूरा देश देखे यह देश के एक एक पच्चा, वो 17 साल का बच्चा जो हस्पिताल में लेटा है, उसके साथ देश का एक एक 17 साल का बच्चा ख़ड़ा है, उसके अपनी लडाई लड़ी है, अपनी माता पिता की जमीन की लडाई हो 흔, हम आपके साथ, यही कहने के लिए नहीं आपके रेहे ह इस कोईब दो